B J P का अगला दाव क्या इंडी गठबंधन को देगा घाव? कमलनाथ को पी सी सी चीफ के पद से हटाना क्या Congress को पड़ेगा भारी? बी जे पी को लेकर क्यों नरम पड़े कमलनाथ? लोकसभा चुनाव नजदीक है, लेकिन उससे पहले दल बदल का दौर शुरू हो गया है। पहले नीतिश कुमार ने NDA में शामिल होकर इंडी गठबंधन को झटका दिया, तो वहीं अब मध्यप्रदेश के पूर्व सीएम और Congress के कद्दावर नेता कमलनाथ के बीजेपी में शामिल होने की अटकलें तेज हो गई हैं। इन अटकलों के साथ ही अब राजनीति भी खूब हो रही है। पूर्व सीएम कमलनाथ के बीजेपी में शामिल होने की अटकलों के बीच मध्यप्रदेश बीजेपी अध्यक्ष वी डी शर्मा ने कहा कि Congress ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के निमंत्रण को खारिज कर दिया। Congress में ऐसे लोग हैं जो इससे नाराज हैं। Congress ने भगवान राम का अपमान किया है और Congress में ऐसे लोग हैं जिनको इससे दुख हुआ है और हमें लगता है कि उन्हें मौका मिलना चाहिए। बता दें कि बीजेपी में शामिल होने की अटकलों के साथ कमलनाथ इन दिनों अपने बेटे के संसदीय क्षेत्र छिंदवाड़ा में एक्टिव हैं। बीजेपी फिलहाल कमलनाथ पर खुला हमला नहीं बोल रही है। वहीं कमलनाथ और नकुलनाथ के तेवर भी बीजेपी को लेकर नरम पड़े हैं। वहीं मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के बाद Congress ने कमलनाथ को पी सी सी चीफ के पद से हटा दिया था। इसके बाद से ही मध्य प्रदेश के सियासी गलियारों में कई तरह के कयास लगना शुरू हो गए थे। वहीं अब सूत्रों के हवाले से ये खबर मिल रही है कि कमलनाथ बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। सूत्रों का तो यहां तक भी दावा है, मार्च में कमलनाथ Congress छोड़ सकते हैं और बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो आने वाले महीने Congress के लिए परेशानी भरे हो सकते हैं और इसका सीधा अंजाम ये भी हो सकता है कि इंडी गठबंधन को आने वाले लोकसभा चुनाव में हार का सामना करना पड़े।